हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपका अपना ही यूट्यूब चैनल Major Target पर। तो दोस्तों आज हम लोग क्लास टेन का हिस्ट्री यानी कि इतिहास का फर्स्ट चैप्टर Europe mein rashtravad के काफ़ी महत्वपूर्ण तीस मोस्ट इंपोर्टेंट VVI objective questions को देखने वाले हैं। और ये सभी प्रश्न जो है ना बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न है। तो दोस्तों अगर आपको लाना है 400 प्लस 50 मार्क्स तो इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक एक एक क्वेश्चंस को अच्छी तरह से याद करते हुए जाना है। और दोस्तों यहाँ पे जो इतिहास का जो फर्स्ट चैप्टर है ना Europe mein rashtravad से अगर एक एक क्वेश्चंस को अच्छी तरह से याद कर लेते हैं ना तो इससे बाहर आपको एक भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में नहीं देखने को मिलेगा। यानी कि ये सभी प्रश्न जो है ना इसी वीडियो से आने वाला है, इसीलिए एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद करते हुए जाना है। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न यह है, देखिएगा कि फ्रांस और प्रसा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया सेडोन में, या फिर सेडोवा में, या फिर यूरोप में, और ऑप्शन डी में आपका दिया फ्रांस में। तो दोस्तों फ्रांस और प्रसा के बीच जो युद्ध हुआ था ना सेडोन में हुआ था, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये जो है ना बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा गया है। और दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे दूसरा प्रश्न को देखिएगा जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि देखिएगा कि हनवी समझौता कब हुआ था। ऑप्शन ए में आपका दिया 1942 में, और ऑप्शन बी 1943 में, और ऑप्शन सी 1944 में, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है 1946 में। तो दोस्तों जो हनवी समझौता हुआ था ना ये 1946 में हुआ था, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे तीन नंबर प्रश्न है जो कि काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा प्रश्न ये खड़ा है कि फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत किसे कहा जाता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है नेपोलियन को, और ऑप्शन बी है वाल्टेयर को, या फिर रूसी को, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत जो है ना रूसों को कहा जाता है, जो कि यहाँ पे ऑप्शन सी जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौथा प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न ये करा है कि नेपोलियन संहिता कब लागू हुआ, काफी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है 1804 में, और ऑप्शन बी है सत्रह सौ इक्यानबे में, और ऑप्शन सी है सत्रह सौ निन्यानबे में, या फिर 1805 में। तो दोस्तों नेपोलियन संहिता जो लागू हुआ था ना 1804 में हुआ था, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न ये करा है कि इटली तथा जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है उत्तरी अमेरिका, या फिर दक्षिणी अमेरिका, या फिर यूरोप, या फिर एशिया। तो दोस्तों इटली तथा जर्मनी वर्तमान में जो है ना यूरोप महादेश के अंतर्गत आते हैं, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों वर्तमान में जो है ना यहाँ पे कुल कितने महादेश है, नौ महादेश है, इसे आप लोग को याद रखना है।
अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे छठा प्रश्न ये करा है कि काउंट काबुर को विक्टर एमेन्युअल ने किस पद पर नियुक्त किया? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ सेनापति या फिर फ्रांस के राजदूत या फिर प्रधानमंत्री, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ गृह मंत्री। तो दोस्तों ये भी प्रश्न जो है ना काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों काउंट काबुर को विक्टर एमेन्युअल ने जो है ना किस पद पर नियुक्ति किया था? तो दोस्तों प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्ति किया था, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सात नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न एक रहा है कि फ्रांस में किस शासन वंश की पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस के द्वारा की गई थी? ऑप्शन ए में आपका दिया हैप्सबर्ग या फिर आलिया वंश या फिर बुर्बो वंश, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ जारशाही। तो दोस्तों आप लोग बता देते हैं फ्रांस में जो है ना बुर्बो वंश शासन की पुनर्अवस्था पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस के द्वारा की गई थी, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन सी जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं आप नेक्स्ट क्वेश्चन ये कराएगी, देखिएगा कि यहाँ पे है क्वेश्चन कि बुर्के राजवंश का शासन किस देश में था? ऑप्शन ए में आपका तो रूस में या फिर इंग्लैंड में, और ऑप्शन सी में आपका जो फ्रांस में या फिर अमेरिका में। तो दोस्तों यहाँ पे जो बुर्बो राजवंश का जो शासन था ना कहाँ पे था? फ्रांस में था, जो कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना हमारा बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नौ नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न यह है कि यूरोपीय सभ्यता का पालन किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ जर्मनी को या फिर यूनान को, और ऑप्शन सी इटली को, और ऑप्शन डी में आपका दिया ब्रिटेन को। तो दोस्तों यूरोपीय सभ्यता का पालना जो है ना फ्रांस को कहा जाता है। यहाँ यहाँ पे देखिएगा यूरोपीय सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है? यूनान को कहा जाता है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे हमारा बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, और ये भी प्रश्न जो है ना काफी महत्वपूर्ण है। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे दस नंबर प्रश्न को देखिएगा कि इटली के एकीकरण का तलवार कौन था? मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया बिस्मार्क या फिर कौसुत या फिर गैरीबाल्टी, और ऑप्शन डी है नेपोलियन। तो दोस्तों इटली के एकीकरण का तलवार जो है ना कौन था? गैरीबाल्टी था, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों गैरीबाल्टी पेशे से क्या था? तो दोस्तों गैरीबाल्टी पेशे से जो है ना नाविक था, इसे आप लोग को याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे ग्यारह नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न ये रहा है कि इटली तथा जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध कौन सा देश था? ऑप्शन ए में आपका जो रूस या फिर ऑस्ट्रेलिया या फिर फ्रांस, और यहाँ पे ऑप्शन डी में आपका इंग्लैंड। तो दोस्तों इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध जो है ना कौन सा देश था? तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया था, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इनके अलावा इनके अलावा रूस हो गया, प्रसा हो गया और इंग्लैंड, ये तीनों जो है ना इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध नहीं था, ठीक है। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न ये रहा है कि मार्सिले किस देश के राष्ट्रभक्ति गीत है? ऑप्शन ए में आपका दिया इटली के या फिर जर्मनी के, और ऑप्शन सी है रूस का, और ऑप्शन डी में आपका दिया फ्रांस का। तो दोस्तों मार्सिले जो है ना ये फ्रांस देश का राष्ट्रीय भक्ति गीत है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है अठारह में या फिर अठारह में और ऑप्शन सी 1870 में और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है अठारह में। तो दोस्तों फ्रैंकफर्ट की जो संधि हुई थी ना, कब हुई थी? अठारह ईस्वी में हुई थी, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक एक एक क्वेश्चन को जो है ना अच्छी तरह से कंसंट्रेट होके याद करते हुए जाना है। तो देखिएगा चौदह नंबर प्रश्न ये करा है कि आर्थिक संकट के कारण यूरोप में कौन सी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है साम्यवादी या फिर लोकतांत्रिक या फिर फांसीवादी या फिर पूंजीवादी। तो दोस्तों आर्थिक संकट के कारण यूरोप में जो है ना नई शासन प्रणाली का उदय हुआ था कौन सी? तो दोस्तों आप फांसीवादी शासन का जो है ना नई प्रणाली का उदय हुआ था, ठीक है। आर्थिक संकट के कारण यूरोप में फांसीवादी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ था, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट है ये भी क्वेश्चन है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न ये करा है कि यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किया गया, यानी कि यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र जो है ना कितना में घोषित किया गया, यानी कि कब घोषित किया गया, ठीक है। तो दोस्तों यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र जो है ना कब घोषित किया गया था? 1832 ईस्वी में घोषित किया गया था। इसे आप लोग को याद रखना है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। तो प्रश्न एक रहा है कि कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ पे हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका इंग्लैंड में या फिर जर्मनी में या फिर इटली में और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ रूस में। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं कार्ल मार्क्स का जो जन्म हुआ था ना जर्मनी में हुआ था, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना हमारा बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न ये करा है कि यंग इटली और यंग यूरोप का स्थापना किसने किया, काफी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया मेजिनी ने या फिर बिस्मार्क ने या फिर काबूर ने और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ गैरीबाल्टी ने। तो दोस्तों यंग इटली और यंग यूरोप का जो स्थापना किया था ना मेजिनी ने किया था, यानी कि यहाँ पे हमारा ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अठारह नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न ये करा है कि लाल कुर्ती का गठन किसने किया? ऑप्शन ए में आपका दिया बिस्मार्क ने या फिर मेजिनी ने या फिर नेपल्स ने और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ गैरीबाल्टी ने। तो दोस्तों लाल कुर्ती का जो गठन किया था ना किसने किया था? गैरीबाल्टी ने किया था, जो कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिएगा, क्वेश्चन से है कि विलियम प्रथम कहाँ के शासक थे? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है इटली के, या फिर प्रसा के, या फिर ऑस्ट्रेलिया के, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है यूनान के। तो दोस्तों विलियम प्रथम जो है ना ये कहाँ के शासक थे? तो दोस्तों ये विलियम प्रथम जो है ना कहाँ के शासक थे? प्रसा के शासक थे, यानी कि यहाँ पे हमारा बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट यहाँ पे सभी क्वेश्चंस को बता रहे हैं, इसलिए जो है ना एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। यहाँ पे जो है ना क्लास टेन के हिस्ट्री का प्रथम चैप्टर Europe mein rashtravad के तीस मोस्ट इंपोर्टेंट VVI objective question को सेलेक्ट किए हैं। अगर ये सभी क्वेश्चंस को अच्छी तरह से याद कर लेते हैं ना तो आपके बोर्ड परीक्षा में Europe mein rashtravad चैप्टर से एक भी क्वेश्चन यहाँ से नहीं छूटने वाला, इससे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, सभी क्वेश्चन जो है ना इसी से ही रहेगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे हमारा बीस नंबर प्रश्न है कि मेटरनिख कौन था? ऑप्शन ए में आपका दिया रूस का जार या फिर ऑस्ट्रेलिया का चांसलर या फिर फ्रांस का सम्राट, और ऑप्शन डी में आपका दिया प्रसा का चांसलर। तो दोस्तों ये जो मेटरनिख था ना ऑस्ट्रेलिया का चांसलर था, जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना यहाँ पे हमारा बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न ये कराया कि हंगरी की राजधानी कहाँ है? तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया बुडापेस्ट या फिर रोम या फिर पेरिस, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है मास्को। तो दोस्तों हंगरी की जो राजधानी है ना कहाँ पे है? बुडापेस्ट है, जो कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न को देखिएगा, क्वेश्चन से कराया कि वर्साई की संधि कब हुई थी? तो दोस्तों वर्साई की जो संधि हुई थी ना सन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुई थी, जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना यहाँ पे हमारा बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेईसवां प्रश्न ये कराया कि वार एंड पीस यानी कि वार एवं पीस किसकी रचना है, काफी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया कार्ल मार्क्स की या फिर लियो टोल्स्टॉय की या फिर न्यूटन की, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है एंजल्स की। तो दोस्तों वार एंड पीस जो रचना है ना ये किसकी रचना है? तो दोस्तों ये लियो टोल्स्टॉय की रचना है, जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना हमारा बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 24 नंबर क्वेश्चन को देखिएगा। क्वेश्चन से है कि बिस्मार्क क्या था? तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया कवि या फिर नाटककार या फिर संगीतज्ञ या फिर कूटनीतिज्ञ। तो दोस्तों ये बिस्मार्क जो है ना कूटनीतिज्ञ था, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये भी प्रश्न जो है ना काफी महत्वपूर्ण है, गत वर्ष में 10 बार से भी ज्यादा बार जो है ना ये प्रश्न पूछा जा चुका है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 25 नंबर प्रश्न को देखिएगा। क्वेश्चन से है कि जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? तो दोस्तों जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था यहाँ पे आप लोग को बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है लुई चौदहवा चौदहवा या फिर नेपोलियन बोनापार्ट या फिर नेपोलियन तृतीय या फिर बिस्मार्क। तो दोस्तों जर्मन राइन राज्य का जो निर्माण किया था ना नेपोलियन बोनापार्ट जी ने किया था, जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना यहाँ पे हमारा बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छब्बीस नंबर प्रश्न ये करा है कि यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है, काफी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका जो तुर्की को या फिर मिस्र को या फिर यूनान को या फिर इंग्लैंड को। तो दोस्तों यूरोप का मरीज जो है ना किसे कहा जाता है, तुर्की को कहा जाता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, काफी महत्वपूर्ण है ये भी प्रश्न है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्ताईस नंबर प्रश्न को देखिए, क्वेश्चन से है कि रक्त एवं लोह की नीति को किसने अपनाया था। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया मेजिनी ने या फिर हिटलर ने या फिर बिस्मार्क ने या फिर विलियम प्रथम ने। तो दोस्तों रक्त एवं लोह की नीति को जो अपनाया था ना किसने अपनाया था, बिस्मार्क जी ने अपनाया था, जो कि सी वाला ऑप्शन यहाँ पे जो है ना हमारा बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 28 नंबर प्रश्न ये कराए कि देखिएगा कि जालवेराइन एक संस्था थी। तो दोस्तों ये जालवेराइन जो है ना क्रांतिकारियों की या फिर व्यापारियों की या फिर विद्वानों की या फिर पादरियों की संस्था थी। तो दोस्तों ये जालवेराइन जो है ना एक प्रकार का व्यापारियों की संस्था थी, जो कि यहाँ पे हमारा बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रश्न ये रहा है कि गैरीबाल्डी पेशे से क्या था, यानी कि गैरीबाल्डी का पेशा क्या था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया सिपाही या फिर नाविक, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है किसान, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है जमींदार। तो दोस्तों गैरीबाल्डी का जो पेशा था ना नाविक था, यानी कि यहाँ पे हमारा बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि मेजिनी का संबंध किस संगठन से था। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है लाल सेना या फिर कार्बोनरी या फिर फिलिक, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है डायट। तो दोस्तों मेजिनी का जो संबंध था ना कौन सा संगठन से था, कार्बोनरी संगठन से था, इसे आप लोग को याद रखना है। तो फ्रेंड यहाँ पे हम लोग फाइनली जो है ना क्लास टेंथ के हिस्ट्री का प्रथम चैप्टर से तीस काफ़ी महत्वपूर्ण है मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जर्व क्वेश्चंस को देख चुके हैं। तो आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा कि ये तीस परसेंट में से आप लोग को कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था। और दोस्तों वीडियो को आप अभी तक लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आपके साथ जो भी स्टूडेंट इस बार मैट्रिक और परीक्षा देने वाले हैं ना तो इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्त यार भाई बहन फ्रेंड में चारों तरफ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। और इनके साथ साथ आप लोग जो है ना इस एच डब्ल्यू क्वेश्चन का भी आंसर इसी वीडियो में कमेंट करके बता दीजिएगा। तो क्वेश्चन ये है कि एशिया का जनक किसे कहा जाता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है सर इसाक न्यूटन को, या फिर हीरोडोटस को, या फिर ऑप्शन डी सी में आपका दिया हुआ है अरस्तु को, या फिर नोटा। तो यहाँ पे इतिहास का जनक किसे कहा जाता है, ठीक है दोस्तों इतिहास का जनक किसे कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर आप लोग फटाफट से इस वीडियो में जो है ना कमेंट कमेंट करके बताइएगा। और साथ में भी बताइएगा कि ये तीस परसेंट में से आप लोग को कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो में, इस वीडियो को जो है ना अपने सोशल मीडिया जितने भी प्लेटफॉर्म है ना तो चारों तरफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि जो है ना सभी स्टूडेंट हमारे Major Target class 10 पर जो है ना जुड़ सके और बोर्ड परीक्षा की तैयारी शुरू से कर सके और जो है ना बोर्ड परीक्षा में फाइनल एग्जाम में काफ़ी अच्छे मार्क्स से जो है ना पास आउट हो सके। तो दोस्तों वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देखने के लिए थैंक यू। तो दोस्तों फिर मिलते हैं जल्द ही अगले वीडियो पे।